मद्य प्रदेश के नागदा में 36 घंटों से हो रही लगातार बारी से लोगों की मुश्किले और बढ़ गई है चंबल खत्रे के निशान से दो इंचे नीचे बह रही है प्रशासन द्वारा अलर्ट जारी कर दिया गया है पास के चेतनपुरा कोलोनी के लोगों के घरों में पानी भर गया है जिसमें नागदा मंडी थाने के थाना इंचार्ज शाम चंद्र शर्मा और मनोज रतनाकर द्वारा रेस्क्यू कर परिवार को सुरक्षित निकाल कर सुरक्षित इस्थान ले जाया गया है और समाज सेविक मनोज राठी की मोहन फाउंडेशन ने ऐसे परिवार को रहने से लेकर खाने पिने की पूरी विवस्था की है नागदा से संगे शर्मा की रिपोर्ट मद्ध्य प्रदेशन विवस्था की रिपोर्ट